तो ये गेम 1975 में Milan Italy में खेली गई थी। तो White pieces के साथ वुल्फगैंग उंजीकर है और Black pieces के साथ Mikhail Tal. और ताल को हराया है तो गेम बहुत ही शानदार होगी। तो उंजीकर ने शुरुआत की ई फोर से। C five Sicilian defence, knight F three, E six, Sicilian defence French variation, D four, C takes D four, knight takes D four, A six और इस बी फाइव स्क्वायर को कवर किया। Sicilian defence Kan variation, knight C three, queen C seven, G three, इस बिशप को जी टू पर लाकर इस डायगोनल पर कंट्रोल बनाने के लिए और साथ में किंग साइड कैसल के लिए। बिशप बी फोर और इस नाइट को पिन किया, नाइट ई टू और नाइट पर सपोर्ट बनाया, knight C six, bishop G two, knight F six और उंजीकर ने किंग साइड कैसल किया। तो Mikhail Tal ने अपने बिशप को वापस ई सेवन पर मूव किया, bishop E seven, bishop E three, knight G four और बिशप पर प्रेशर बनाया ताल ने। तो उंजीकर अभी अपने बिशप को एक्सचेंज करवाना नहीं चाहते, तो इसीलिए उंजीकर ने बिशप एफ फोर करके क्वीन, क्वीन पर प्रेशर बनाया और ब्लैक अभी अपने बिशप को बीच में नहीं ला पाएगा क्योंकि ये डी सिक्स स्क्वायर क्वीन और बिशप दोनों से कवर है, तो ब्लैक का बिशप जा सकता है। तो बिशप एफ फोर के बाद ब्लैक ने पहले डी सिक्स मूव किया और अपनी क्वीन को बचाया, नाइट डी फोर और ब्लैक अभी इस पीसों पर फॉर्क बना सकता है क्या, चलो देखते हैं। ब्लैक अगर फॉर्क बनाने जाता है तो उंजीकर इस नाइट को एक्सचेंज करवा कर अपने बिशप को बचा सकते हैं, लेकिन ताल ने पहले ई फाइव नहीं किया और पहले नाइट ई फाइव किया तो ताल अपने नाइट को सी फोर पर लाकर इस बी टू पॉन पर प्रेशर बनाना चाहेंगे। तो उंजीकर ने पहले ही बिशप सी वन करके बी टू पॉन पर सपोर्ट बनाया, नाइट एफ सिक्स और साथ में एक बात रह गई, जब नाइट यहाँ से डी फोर पर आया था तो नाइट मूव होने के बाद इस नाइट पर भी प्रेशर बना था, तो ब्लैक अगर इस नाइट को ले लेता, इस नाइट को ले सकते थे और फिर ई फाइव करके बिशप और क्वीन दोनों पर प्रेशर बनता है, तो यहाँ से क्वीन टेक्स जी सेवन करके रुक पर प्रेशर बनाया जा सकता है और रुक मूव होने के बाद बिशप को बचा सकते हैं।
लेकिन नाइट d4 के बाद ताल ने अपने नाइट को e5 पर मूव किया और ताल नाइट को c4 पर लाकर प्रेशर बनाना चाहेंगे। तो उनजीकर ने पहले ही बिशप c1 करके b2 pawn पर सपोर्ट बनाया। नाइट f6, f4। तो उनजीकर अपनी f file को ओपन करने की कोशिश ज़रूर करेंगे और प्रेशर नाइट पर है। तो ताल ने अपने नाइट को c6 पर मूव किया। तो उनजीकर ने अपने नाइट को एक्सचेंज करवा लिया। Knight takes knight, b takes knight, e5 और वापस प्रेशर नाइट पर है। D takes e5, f takes e5 और प्रेशर वापस नाइट पर है और साथ में एफ फाइल ओपन हो चुकी है। ब्लैक अभी इस पॉन को नहीं ले सकता अपनी क्वीन से, क्योंकि क्वीन अगर मूव होती है तो ये सी सिक्स पॉन पर से सपोर्ट हट जाता और बिशप टेक्स सी सिक्स और फॉर्क के साथ ताल का रुक चला जाता। तो एफ टेक्स ई फाइव के बाद ब्लैक ने पहले अपने नाइट को बचा लिया। Knight d seven, bishop f four और पॉन पर सपोर्ट बनाया। जी फाइव और बिशप पर प्रेशर है। बिशप ई थ्री और फाइनली ताल ने इस पॉन को कैप्चर किया। Knight takes e five, knight e four और पॉन पर प्रेशर है। एच सिक्स और पॉन पर सपोर्ट बनाया। तो उनजीकर ने क्वीन एच फाइव करके एफ सेवन पॉन पर प्रेशर बनाया, क्योंकि एफ फाइल ओपन है। नाइट जी सिक्स और इस क्वीन के डायगोनल को कट किया। रूक एफ टू। तो इस गेम में ताल का कैसल अभी बाकी है और साथ में दोनों रूक कॉर्नर में है और ये और ये बिशप भी अटका हुआ है और वाइट अपने रुक की बैटरी बनाने की तैयारी कर रहा है। क्वीन ई फाइव, रूक एफ वन और प्रेशर एफ सेवन पॉन पर है। तो ताल ने रूक एच सेवन करके इस एफ सेवन पॉन पर सपोर्ट बनाया। और अभी वीडियो पॉज करके सोचिए कि उनजीकर ने क्या मूव किया होगा। तो उनजीकर ने रुक टेक्स एफ सेवन किया और अपने रुक को दे दिया। लेकिन ये एक एक्सचेंज सेक्रीफाइस है, क्योंकि ये पॉन जाने के बाद नाइट पर कोई सपोर्ट नहीं है। तो ताल ने इस रुक को कैप्चर किया। Rook takes rook, queen takes knight और ये रुक पिन हो चुका है। तो ताल ने क्वीन जी सेवन करके क्वीन एक्सचेंज की ऑफर दी और साथ में रुक पर सपोर्ट बनाया। और अभी एक और बार वीडियो पॉज करके सोचिए कि उनजीकर ने क्या मूव किया होगा।
तो उंजीकर ने नाइट डी सिक्स करके चेक दिया और ये नाइट पर कोई सपोर्ट नहीं है। और साथ में नाइट मूव होने के बाद बिशप का डायगोनल खुल चुका है। तो क्या अटैक बनाया हुआ है उंजीकर ने Mikhail Tal पर। तो अभी किंग को एफ एट पर तो नहीं ला पाएंगे क्योंकि रुक टेक्स रुक, क्वीन पर फॉर्क है और साथ में चेकमेट आ जाएगा। ताल अपने किंग को मूव करते हैं तो भी चेकमेट है और ताल अपनी क्वीन से लेते हैं रुक को तो भी चेकमेट ही है। और किंग अगर डी एट पर आता है तो ताल मटेरियल में डाउन हो जाएंगे और रुक जाने के बाद क्वीन पर कोई सपोर्ट नहीं है। तो किंग मूव होने के बाद ताल की क्वीन जा रही है और ताल इस नाइट को ले लेते हैं तो भी ताल की क्वीन चली ही जाती। तो नाइट डी सिक्स चेक के बाद ताल ने पहले इस नाइट को एक्सेप्ट किया, bishop takes knight, bishop takes C six और चेक है और साथ में ताल के रुक पर फॉर्क है। तो ताल ने अपने किंग को ई सेवन पर मूव किया तो उंजीकर ने अपने रुक को एक्सचेंज करवा लिया, रुक टेक्स रुक चेक और साथ में प्रेशर क्वीन पर भी है। तो ताल ने इस रुक को कैप्चर किया अपनी क्वीन से, queen takes rook, queen takes H six और ये पॉन जाने के बाद ये जी फाइव पॉन पर कोई सपोर्ट नहीं रहा। तो नेक्स्ट मूव में थ्रेट ये है कि बिशप टेक्स जी फाइव आ रहा है और किंग के पास कोई मूव बचता ही नहीं। तो फिर ताल को अपनी क्वीन को लाना पड़ता है बीच में और ताल की क्वीन चली जाती। तो ताल ने पहले बिशप ई फाइव करके इस थ्रेट को प्रिवेंट किया ताकि बिशप बीच में ला पाए। तो उंजीकर ने क्वीन टेक्स जी फाइव करके चेक दिया और साथ में बिशप पर फॉर्क है, लेकिन ताल अपने बिशप को बीच में नहीं ला पाएंगे क्योंकि फिर तीन मूव में चेकमेट आ रहा है। किंग के पास सिर्फ एक ही मूव है, किंग डी एट और फिर बिशप बी सिक्स चेक और किंग ई सेवन के बाद क्वीन सी फाइव और चेकमेट। तो बहुत ही संभल कर खेलना पड़ेगा ताल को और ताल अपने किंग को एफ एट पर भी नहीं ला पाएंगे क्योंकि फिर बिशप सी फाइव चेक और आप देख ही सकते हैं कि किंग के पास कोई मूव है ही नहीं जाने के लिए। तो बिशप को बीच में लाते हैं ताल तो भी बिशप टेक्स बिशप चेक और फिर क्वीन को बीच में लाना ही पड़ेगा ताल को, और क्वीन बीच में आती है तो ताल की क्वीन चली जाती और फिर किंग जी एट के बाद क्वीन एफ एट चेक और किंग के पास एक ही मूव है और बिशप ई फोर और चेकमेट।
तो queen takes G five check के बाद ताल ने अपने किंग को डी सिक्स पर मूव किया और बिशप पर प्रेशर है। तो फाइनली उंजीकर ने रुक को कैप्चर किया। Bishop takes rook, queen C seven. और एक आखिरी बार वीडियो पॉज करके सोचिए कि उंजीकर ने क्या मूव किया होगा। तो उंजीकर का final move queen takes bishop और इस मूव के बाद ताल ने रिजाइन ही कर दिया, क्योंकि ताल अगर इस क्वीन को अपने किंग से लेते हैं तो फिर बिशप एफ फोर चेक आ रहा है और स्क्यूअर के साथ ताल की क्वीन चली जाएगी, तो ताल फिर मटेरियल में बहुत डाउन हो जाएंगे। और उंजीकर के पास पॉन भी ज़्यादा है ताल के मुकाबले, और ब्लैक अपने किंग को मूव करता है तो भी यहाँ पर उंजीकर अपनी क्वीन को एक्सचेंज करवा कर आप देख सकते हैं कि उंजीकर के पास फिर बिशप पेयर्स रहेगी और साथ में पांच पॉन, और ताल के पास सिर्फ दो ही पॉन है और ये बिशप भी अटका हुआ है। तो फिर एंड गेम में जाकर ताल को रिजाइन करना ही पड़ता। तो ताल ने क्वीन टेक्स बिशप चेक के बाद रिजाइन ही कर दिया। तो क्या मऊ था, क्वीन टेक्स बिशप, और कोई सपोर्ट भी नहीं है क्वीन पर। चैनल पर बने रहिए।